नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो हाल ही में India टुडे कॉन्क्लेव के ऊपर बात करते हुए भारत के infrastructure man mister Nitin Gadkari ने Tesla के लिए एक स्टेटमेंट दिया। उन्होंने बेसिकली ये साफ-साफ कहा कि भाई China में जो बनी हुई आपकी गाड़ियां हैं उनको आप भारत में ना बेचें तो ही ठीक होगा। आप यहां पे देख सकते हैं आपके सामने टाइम्स ऑफ India की ये खबर है, don't get China made cars, Nitin Gadkari says to Tesla. इसके अलावा आप यहां पे ये भी देख सकते हैं हिंदुस्तान टाइम्स की खबर है, no made in China Tesla for India, Nitin Gadkari bats for local production. दोस्तों Tesla काफी लंबे टाइम से भारत में एंट्री करने की कोशिश कर रही है, लेकिन due to one major reason वो India के अंदर एंट्री नहीं कर पा रही है। वो मेजर रीजन क्या है उसके बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन इस पूरी कहानी के इर्द गिर्द चल रहे जो कई सारे पहलू हैं वो भी आपके साथ में डिस्कस करने वाला हूं और ऑल्सो डिस्कस करेंगे कि क्या वाकई में Tesla आगे आने वाले टाइम में India में एंट्री कर सकता है या फिर नहीं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा मेरा व्हाट्सएप नंबर भी यहां पे शेयर किया हुआ है, वहां पर आके भी आप मुझसे संपर्क में आ सकते हैं। राइट, सो सबसे पहले तो यहाँ पे नितिन Gadkari के द्वारा जो दिए गए स्टेटमेंट्स हैं उनको जान लेते हैं। ये India टुडे कॉन्क्लेव 2021 को हाल ही में एड्रेस कर रहे थे, पिछले हफ्ते की ही बात है, ऑलमोस्ट 9-10 अक्टूबर के आसपास की बात है। Gadkari ने कहा कि इलेक्ट्रिक कार्स जो कि भारत में मैन्युफैक्चर की जा रही हैं by Tata Motors, they are not less good than the electric cars manufactured by Tesla, यानी कि टाटा मोटर्स के द्वारा बनाई गई जो गाड़ियां हैं वो लगभग बराबरी की हैं जो कि Tesla के द्वारा बनाई जा रही हैं। इन्होंने जो स्टेटमेंट दिया, इन्होंने कहा कि I have told Tesla that don't sell electric cars in India which your company has manufactured in China, you should manufacture the electric cars in India and also export the cars from India. Basically दोस्तों ये कहानी काफी लंबे टाइम से चलती आ रही है और Tesla ने यहां पर एक ही चीज की डिमांड करी है कि भाई हम भी India में आके उत्पादन शुरू करना चाहते हैं, लेकिन प्रोवाइडेड जो इंपोर्ट ड्यूटीज की रिडक्शन है वो यहां पर करवाई जाए। Tesla has demanded the reduction in the import duties on electric vehicles in India. आपके सामने पेश करने वाला हूं ये वाली चीज आपके सामने है दोस्तों। Elon Musk का ये इंटरव्यू हुआ था, जुलाई महीने की बात है, यानी कि आज से एग्जैक्टली तीन महीने पहले की बात है। Elon Musk ने यहाँ पे दो बड़े कारण बताए थे कि वो India में फिलहाल क्यों एंट्री नहीं करना चाहते हैं। आप देख सकते हैं इनके द्वारा ट्विटर के माध्यम से ये बताया गया, we want to do so but import duties are the highest in the world by far of any large country. Moreover, clean energy vehicles are treated the same as diesel or petrol, which does not seem entirely consistent with the climate goals of India. तो ये इनका पहला कारण था कि भाई आपकी जो इंपोर्ट ड्यूटीज हैं वो बहुत ज्यादा हैं, और इनका दूसरा कारण ये था कि क्लीन एनर्जी व्हीकल्स को आप लोग डीजल और पेट्रोल के ही बराबर में मानते हैं, जो कि India के क्लाइमेट गोल्स के साथ कंसिस्टेंट नहीं है, जिसकी वजह से हम लोग India में एंट्री नहीं कर पा रहे हैं।
आपको बताना चाहूंगा कि अगर हम देखें आज के टाइम में जो Tesla के द्वारा बनाई जाने वाली गाड़ियां हैं दोस्तों, उसके ऊपर जो इंडियन गवर्नमेंट इंपोर्ट ड्यूटीज लगा रही है उनकी रेंज अप्रॉक्सीमेटली 60 टू 100% के आसपास की है। और इनफैक्ट Tesla वाली जो गाड़ियां हैं जो कि इनकी आइकॉनिक कार्स हैं उनके ऊपर तो ऐसा मान लीजिए कि 100% की ही इंपोर्ट ड्यूटी लग जाती है। यानी कि अगर Tesla की गाड़ी का प्राइस एक्स है तो वो India में आके टू एक्स में बेचनी पड़ती है, because Tesla के ऊपर काफी ज्यादा इंपोर्ट ड्यूटी इंडियन गवर्नमेंट ही लगा रही है। इंडियन गवर्नमेंट ने यह कहा है कि अगर आपका इंजन का जो कॉस्ट है या फिर आपका टोटल का टोटल जो वैल्यू आ रहा है अगर वो चालीस हजार यूएस डॉलर से ज्यादा आ रहा है, उस केस में हम आपके ऊपर लगभग 100% की इंपोर्ट ड्यूटी को लगाने वाले हैं। लेकिन अभी यहां पे Gadkari ने Tesla को यह स्टेटमेंट दिया है कि भाई आप India में आओ, अपने आइकॉनिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को मैन्युफैक्चर करो और जो भी सपोर्ट आपको चाहिए पड़ेगी वो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। It will be provided by the government to the company. ये स्टेटमेंट दिया गया है मिस्टर Gadkari के द्वारा in the India Today conclave. Whatever support you want will be provided by our government. अब देखिए, Gadkari ने बल्कि साथ में यह भी कहा है कि भाई मैं यहाँ पे Tesla के ऑफिशियल के साथ बात कर रहा हूं और उनके साथ जो बातचीत चल रही है, उनके जो टैक्स कंसेशंस को लेके उनके जो कंसर्न्स हैं उनको मैं एड्रेस करवा रहा हूं सो that company जल्द से जल्द भारत के अंदर एंट्री ले सके। केवल इतना ही नहीं, भारत सरकार के द्वारा पिछले महीने की ही बात है, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्रीज है उन्होंने साथ में यह भी कहा था कि भाई आप पहले India में आके मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट तो करो, उसके बाद हम देख लेंगे क्या क्या टैक्स कंसेशन यहाँ पे पॉसिबल हैं। नाउ आप यहाँ पे देख सकते हैं, start local assembly in India, scale to full fledged manufacturing, government tells Tesla. ये वाला स्टेटमेंट इंडियन गवर्नमेंट ने दिया था 11 सितंबर को, लेकिन उसको लेकर भी अभी तक कोई मेजर डेवलपमेंट सामने नहीं आई है। सवाल यह आता है कि इंडियन गवर्नमेंट इंपोर्ट ड्यूटीज को रिड्यूस कर क्यों नहीं रही है। दोस्तों आपको बता दूं, बेसिकली हमारा जो मकसद है वो फिलहाल लगा हुआ है आत्मनिर्भरता के ऊपर, यानी कि सेल्फ सफिशिएंसी के ऊपर। और इंडियन गवर्नमेंट ने साफ साफ ये डिक्लेयर कर दिया कि हम चाहते हैं कि घरेलू कंपनीज India में जितना हो सके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का उत्पादन करें और हम इस चीज में उतना इंटरेस्टेड नहीं है कि बाहर की कंपनीज आके घरेलू कंपनीज की मार्केट को किसी भी तरीके से डैमेज करें। The government is fearing that an industry wide cut in the customs duty will result in the import of electric vehicles instead of companies जैसे कि Ola which are trying to set up the manufacturing facilities. आपको बता दूं, ओला ने रिसेंटली अनाउंस किया था कि वो 2400 करोड़ रुपए लगाने वाले हैं electric vehicles plant in Tamil Nadu, जो कि शायद India का लार्जेस्ट इलेक्ट्रिक व्हीकल प्लांट बनने वाला है। तो इन्हीं चीजों के चलते गवर्नमेंट अपना स्टैंड मेंटेन करके बैठी है, but Tesla basically import duties के चलते अपने स्टैंड को मेंटेन करके बैठी हुई है। Tesla का डिमांड क्या है वो भी समझ लेते हैं। Tesla ने यहां पे साफ साफ कहा है कि पहली बात तो जो आप 100 से 110% का इंपोर्ट टैरिफ लगा रहे हैं ऑन व्हीकल्स जिनकी वैल्यू चालीस हजार यूएस डॉलर से ऊपर है, ये ऑलमोस्ट प्रोहिबिटिव है, यानी कि इसके चलते तो डेफिनेटली हमारी कंपनी कभी भी India में एंटर नहीं कर पाएगी। तो उनकी मांग क्या है? उनकी पहली मांग तो यह है कि आपको जो टैरिफ है इलेक्ट्रिक गाड़ियों के ऊपर उसको स्टैंडर्डाइज कर देना चाहिए, उसको बेसिकली 40% के ऊपर ला देना चाहिए। और साथ ही में जो आप सोशल वेलफेयर सरचार्ज लगाते हैं 10% का इलेक्ट्रिक कार्स के ऊपर, वो भी अनफेयर है, उसको तो आपको एलिमिनेट ही कर देना चाहिए। यानी कि 110% वाली ड्यूटी को लेकर आइए 40% पर और 10% का जो आपका अलग से सरचार्ज है उसको आपको यहाँ पे हटा देना चाहिए। Tesla ने साथ में यह भी कहा है कि जो गाड़ियां हम बना रहे हैं केवल वही गाड़ियां चालीस हजार डॉलर के ऊपर हैं, जिसके चलते India का जो पूरा का पूरा टैक्स इकोसिस्टम है वो हमारे ही खिलाफ काम कर रहा है। बिकॉज India में और बहुत ही कम ऐसी गाड़ियां हैं जो कि एक्चुअली चालीस हजार यूएस डॉलर्स के ऊपर बनती हैं, जिसके चलते उनको यहाँ पे कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन हमारी कंपनी तो because of this one factor India के अंदर एंट्री नहीं कर पा रही है। अब लेकिन एक तरफ Tesla आना चाहता है, दूसरी तरफ India बुलानी चाहती है, लेकिन फिर भी वो India में एंटर क्यों नहीं कर पा रहे? इसी के चलते एक मिडिल ग्राउंड की बात करी गई है। Gadkari ने यहां पर कहा है कि भाई आपके पास एक सुनहरा मौका है, India में आइए, अपनी बेसिकली प्रोडक्शन को स्टार्ट करिए, बिकॉज गवर्नमेंट आज की डेट में ई व्हीकल्स को लेके काफी अच्छा थ्रस्ट ऑफर कर रही है और Tesla ऑलरेडी कई सारे ऑटो कंपोनेंट्स India से तो सोर्स करती ही है, तो क्यों ना आप प्रॉपरली एक फुल फ्लेजेड तरीके से India में आके अपनी प्रोडक्शन को स्टार्ट करें। ये चीज कही तो गई है, लेकिन क्या ये होगा या नहीं होगा? दोस्तों आपको बता दूं कि Tesla के जो फाउंडर हैं Elon Musk, इन्होंने हाल ही की बात है सितंबर 27 की China की बहुत ज्यादा सराहना करी। इन्होंने कहा कि भाई China जैसा देश नहीं है, हम China के अंदर और इन्वेस्ट करने वाले हैं, China एक सुपर competitive कंट्री आपके सामने है। Elon Musk calls Chinese automakers the most competitive in the world, जिसके चलते वो यहाँ पे और भी बड़ी इन्वेस्टमेंट्स करने वाले हैं in the country of China, more particularly in the city of Shanghai, जहां पर उन्होंने अपने इन्वेस्टमेंट को और भी बढ़ा दिया है। इतना ही नहीं, Tesla के द्वारा काफी सारे मेड इन China मॉडल्स को यहां पे बनाया गया और उनको बेचा भी गया। लगभग छप्पन हजार से भी ज्यादा मेड इन China Tesla गाड़ियां हैं जो कि सितंबर में उन्होंने बेची हैं, जिसमें से 31,000 से भी ज्यादा गाड़ियां उन्होंने केवल और केवल एक्सपोर्ट करी हैं। तो ऑब्वियसली वो यहां से क्यों निकलना चाहेंगे। नाउ India बुला तो रही है, लेकिन जब तक India एक अच्छा कंपटीशन ऑफर नहीं करती है with respect to import tariffs जो कि China को टक्कर दे सके, तब तक Tesla दोस्तों वाकई में India के अंदर शायद एंट्री नहीं कर पाएगी। क्या होता है देखना बाकी है। जैसे ही कोई डेवलपमेंट आती है आपके सामने हम लोग शेयर करेंगे। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि Unacademy का रिजल्ट इस बार काफी शानदार रहा है दोस्तों। 170 से भी ज्यादा Unacademy लर्नर्स ने Unacademy की हेल्प से इस एग्जामिनेशन को क्रैक किया है। अगर आप भी अपनी तैयारी शुरू करना चाहते हैं, ध्यान रखिए मेरा कोड यूज कर सकते हैं ANIUPSC, जिसके चलते आप प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन को ले सकते हैं, जिसमें कि आपको ये सारे के सारे बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। मेरी पर्सनल गाइडेंस, व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन और 20 बुक्स आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। इतना ही नहीं, कई सारे स्पेशल बैचेस शुरू होने वाले हैं 13 अक्टूबर से और 18 अक्टूबर से, और मेरे द्वारा भी आपको ये वाली ऑफरिंग्स प्रोवाइड करवाई जाएंगी। कॉम्बैट में हिस्सा लेना बिल्कुल ना भूलें यूजिंग माई कोड ANIUPSC, जिसके चलते आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है। And also our free test series is also available. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.